दो टॉपिक आप लोग हमेशा चर्चा में सुनते रहते होंगे। देखिए, एक है आपका अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय, ठीक है, दूसरा है आपका अंतर्राष्ट्रीय आपराधिक न्यायालय। ये दोनों अलग अलग हैं। जो आपका अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय है ये आपका यूएन यानी कि यूनाइटेड नेशंस, संयुक्त राष्ट्र का भाग है, ठीक है। और आप जानते हैं कि इसमें अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में यूएन के प्रमुख न्यायिक अंग है एक। इसमें 15 न्यायाधीश होते हैं और इनका कार्यकाल 9 साल का होता है। और इसका आपको मुख्यालय देखने को मिलेगा अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का peace palace the Hague, Netherland में। ये क्या करता है कि कानूनी प्रश्नों पर यूएन को सलाह देता है, यानी कि संयुक्त राष्ट्र को सलाह देता है। लेकिन अंतर्राष्ट्रीय आपराधिक न्यायालय क्या है, इसके बारे में भी हम लोग जान लेते हैं, क्योंकि आपने देखा होगा कई बार इन दोनों में अंतर बताने के लिए आ जाता है। कई बार आपका प्रीलिम्स में क्वेश्चन बन जाता है, कई बार स्टेट PCS में, सिविल सर्विस के एग्जाम में भी आ जाता है। तो इनको हम लोग इसे देख लेते हैं, ठीक है। वैसे आपके जितने भी अभी तक अंतर्राष्ट्रीय संगठन हो गए, राष्ट्रीय संगठन हो गए, उनको हम लोग देख चुके हैं। तो महत्वपूर्ण संगठनों के नाम से आपकी प्लेलिस्ट सूची बनी हुई है, अगर कोई छूटा हो तो बताना, उसे भी हम लोग कवर करेंगे, ठीक है। तो इसमें हम लोग अंतर्राष्ट्रीय आपराधिक न्यायालय के बारे में बात करते हैं। अंतर्राष्ट्रीय आपराधिक न्यायालय विश्व का प्रथम स्थायी अंतर्राष्ट्रीय आपराधिक न्यायालय है। यह रोम संधि नामक एक अंतर्राष्ट्रीय संधि द्वारा शासित किया जाता है। अंतर्राष्ट्रीय आपराधिक न्यायालय सामान्यतः नरसंहार, युद्ध अपराध, मानवता के विरुद्ध अपराध और आक्रमण का अपराध जैसे गंभीर अपराधों से संबंधित मामलों की जांच करता है। आईसीसी यानी कि International Criminal Court का उद्देश्य अंतर्राष्ट्रीय आपराधिक न्याय के माध्यम से अपराधों के लिए जिम्मेदार लोगों को दंडित करना, साथ ही इन अपराधों को फिर से घटित होने से रोकने में मदद करना। भारत, चीन, अमेरिका रोम संधि के पक्षकार देश नहीं है। हाल ही में आप देखेंगे कि मलेशिया ने रोम संधि को अपनाया है और आईसीसी यानी कि International Criminal Court का 124वां सदस्य देश बन गया। कौन सा? मलेशिया, ठीक है। याद रखिए, ये भी डायरेक्ट क्वेश्चंस बन जाएगा कि 124वां देश कौन सा बना है, तो यह है मलेशिया। और भारत, चीन, अमेरिका एक तरह से जो मेन देश हैं ये इसके पक्षकार नहीं है, ठीक है, इसके सदस्य नहीं है एक तरह से। अगर इसके इतिहास की हम लोग बात करें तो 17 जुलाई 1998 को 120 देशों द्वारा रोम संधि को अपनाया गया था। यानी कि कहने का मतलब है कि जब शुरू किया गया तो 120 देश इसमें शामिल थे, इन्होंने इसके पक्षकार थे।
1 जुलाई 2002 को आधिकारिक तौर पर International Criminal Court की स्थापना की गई। कब? 1 जुलाई 2002 को। इस प्रकार रोम संविधि 60 राज्यों के अनुसमर्थन के बाद प्रभावी हुई। चूंकि इसमें कोई पूर्वव्यापी अधिकार क्षेत्र नहीं है, अतः आईसीसी स्थिति से या उसके बाद किए गए अपराधों की जांच करने में सक्षम है। यानी कि कहने का मतलब है कि जब से इसकी स्थापना हुई है उससे डेट को या उसके बाद से कोई भी अपराध हुआ है उनकी जांच करने में सक्षम है। ठीक है, अब आप कहें कि इससे पहले के कोई अपराध उनकी जांच करें, ये नहीं है इसमें। सन 2010 में के संशोधनों के बाद रोम संविधि न्यायालय में पीड़ितों के प्रतिनिधित्व के लिए मानक तय कर सुरक्षा के अधिकार और निष्पक्ष परीक्षण को सुनिश्चित किया गया है। वर्तमान में रोम संविधि आईसीसी यानी कि International Criminal Court के कानूनी मार्गदर्शक के रूप में कार्य करती है, जो प्रक्रिया और साक्ष्य के नियम एवं अपराध के स्वरूप को स्पष्ट करती है। तो आपसे लिखने के लिए अगर आंसर में आता है लिखित परीक्षा में, तो आपको एक इतिहास भी आप लोग डालिए उसमें, ठीक है। और हाल में सबसे पहले यही पूछता है कि हाल में ही अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय ये क्या था, अंतर्राष्ट्रीय आपराधिक न्यायालय चर्चा में था, क्यों चर्चा में था, तो आप लोग शुरू में वही जो चर्चा का कारण होता है उसे लिखा करिएगा, फिर उसका इतिहास, इस तरह से आगे बढ़ते जाया करिएगा। इसके और भी तथ्य आंकड़े हैं। तो वर्तमान में International Criminal Court में लगभग 100 देशों राज्यों के 900 से अधिक कर्मचारी हैं। इसकी 6 आधिकारिक भाषाएं भी हैं, इन्हें भी याद रखना, अंग्रेजी, फ्रेंच, अरबी, चीनी, रूसी, स्पेनिश है। इसके अतिरिक्त इसकी 2 कार्यकारी भाषाएं भी है, अंग्रेजी और फ्रेंच। ठीक है, इसमें 6 आपकी आधिकारिक भाषाएं हैं जिनमें आप अंग्रेजी, फ्रेंच, अरबी, चीनी, रूसी, स्पेनिश देखेंगे। इसके अतिरिक्त इसकी 2 कार्यकारी भाषाएं देखेंगे, अंग्रेजी और फ्रेंच। आईसीसी के 6 क्षेत्रीय कार्यालय हैं, कौन सी? किसासा और बुनिया बनिया कांगो लोकतांत्रिक गणराज्य में देखने को मिलेगा, कंपाला युगांडा में, बुंगी बंगोई ये मध्य अफ्रीकी गणराज्य में, नैरोबी केन्या में, अबिदजान आइवरी कोस्ट में। अगर आपसे आईसीसी का मुख्यालय पूछ रहा है तो नीदरलैंड के हैग में अवस्थित है। ये कहा है? नीदरलैंड के हैग में स्थित है। एक बात और आपको बताऊं, ये आपको देखने को मिलेगा, इसका जो अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय है, यूएन का जो भाग है, वो उसका मुख्यालय भी आपको नीदरलैंड में ही देखने को मिलेगा। कहाँ? नीदरलैंड में ही देखने को मिलेगा। आगे चलते हैं, संगठन की संरचना की बात करें तो पक्षकार देशों द्वारा न्यायाधीशों और अभियोजकों के चुनाव कराने एवं आईसीसी यानी कि International Criminal Court के बजट को मंजूरी दिए जाने के माध्यम से न्यायालय का प्रबंधन और निरीक्षण किया जाता है। आईसीसी के 4 अंग हैं। अध्यक्षता यानी कि प्रेसिडेंसी, यह सदस्य देशों के साथ द्विपक्षीय संबंधों का संचालन करता है।
और न्यायिक मामलों जैसे न्यायाधीशों को देशों की स्थितियों और मामलों को सौंपने एवं रजिस्ट्री की प्रशासनिक कार्य के निरीक्षण में सहयोग करता है। न्यायिक प्रभाग, इसमें 3 डिवीजनों में 18 न्यायाधीश हैं। पूर्व परीक्षण, परीक्षण और अपील तथा न्यायिक कार्यवाही का संचालन करता है। अभियोजक का कार्यालय, यह अभियोजन, प्रारंभिक परीक्षण एवं जांच संबंधी कार्य करता है। रजिस्ट्री, यह गैर न्यायिक गतिविधियों जैसे सुरक्षा, किसी मुद्दे की व्याख्या, आउटरीच, रक्षा और पीड़ितों के वकीलों का समर्थन आदि का संचालन करती है। कौन? रजिस्ट्री। International Criminal Court की ट्रस्ट फंड द्वारा पीड़ितों की सहायता, उनके समर्थन और पुनर्मूल्यांकन की सुविधा प्रदान की जाती है और आईसीसी के क्षेत्रीय कार्यालयों द्वारा इस कार्य में सहयोग प्रदान किया जाता है। आईसीसी द्वारा हिरासत में लिए गए लोगों को सुरक्षित रखने के लिए हिरासत केंद्रों का उपयोग किया जाता है। रेड क्रॉस की अंतर्राष्ट्रीय समिति हिरासत केंद्रों का निरीक्षण प्राधिकरण है। अब बात करेंगे न्यायालय का अधिकार क्षेत्र और कार्य की बात करें तो रोम समिति आईसीसी को यानी कि International Criminal Court को 4 मुख्य अपराधों पर क्षेत्राधिकार प्रदान करती है। नरसंहार का अपराध, मानवता के विरुद्ध अपराध, युद्ध अपराध और आक्रामकता का अपराध। 1 जुलाई सन 2002 को या उसके बाद किए गए युद्ध अपराध या फिर मानवता के विरुद्ध अपराध, नरसंहार जैसी स्थितियों में न्यायालय अपने क्षेत्राधिकार का उपयोग कर सकता है। संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद द्वारा संयुक्त राष्ट्र के चार्टर 7 के तहत ये आपको देखने को मिलेगा। 7 के तहत, 7 के तहत अपनाए गए एक प्रस्ताव के अनुसार अपराधों हेतु आईसीसी को संदर्भित किया जाता है। 17 जुलाई 2018 तक सुरक्षा परिषद आक्रामकता जैसे मामलों के संदर्भ में न्यायालय को संदर्भित कर सकती है। सुरक्षा परिषद द्वारा यह कार्य संयुक्त राष्ट्र चार्टर के अध्याय 7 के तहत किया जाता है। International Criminal Court संयुक्त राष्ट्र संघ से संबंधित संगठन नहीं है। ये आपको समझ में आ रहा है? इस तरह का क्वेश्चन कई बार कथन बन जाता है कि क्या ये संयुक्त राष्ट्र का संघ का संगठन है, यानी कि उससे जुड़ा हुआ है? बिल्कुल नहीं, लेकिन संयुक्त राष्ट्र के साथ सहयोग करता है, लेकिन ये सहयोग जरूर करता है, लेकिन संगठन का हिस्सा नहीं है। जब कोई स्थिति न्यायालय के अधिकार के क्षेत्र से बाहर होती है तब संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद आईसीसी को क्षेत्राधिकार प्रदान करने वाली स्थिति का उल्लेख कर सकती है। इस प्रकार की शक्ति का प्रयोग दारफुर, सूडान और लीबिया की स्थितियों में किया भी गया है। कानूनी कार्यवाही से जुड़े अन्य तथ्यों की बात करें तो आईसीसी 18 वर्ष से कम आयु वाले व्यक्तियों पर मुकदमे में परीक्षण नहीं कर सकती। ऐसी स्थिति में अभियोक्ता पर्याप्त सबूतों, क्षेत्राधिकार, शक्ति, संपूरकता एवं न्याय हित जैसे मामलों में विचार करके प्रारंभिक परीक्षण अवश्य कर सकता है। अभियोक्ता जब जांच कर रहा होता है तब वह जांच के दौरान प्राप्त साक्ष्यों को जमा कर सकता है और इन साक्ष्यों का खुलासा भी कर सकता है।
अभियुक्त को तब तक निर्दोष माना जाता है जब तक कि अपराध सिद्ध ना हो जाए। साक्ष्यों को उपलब्ध कराने का दायित्व अभियोजक पक्ष में निहित होता है। लेकिन ये अपने यहाँ अलग बात है। देखिए आप लोग देखते हैं हमारे यहाँ अगर कोई अपराधी है या नहीं, लेकिन उसे अपराधी बोलना शुरू कर देते हैं। लेकिन यहाँ याद रखिए, अभियुक्त को तब तक निर्दोष माना जाता है जब तक कि उस पर अपराध सिद्ध ना हो जाए, यानी कि ये मालूम ना चल जाए कि इसने ये अपराध किया है, तब तक उसे अपराधी नहीं माना जाएगा। लेकिन हमारे यहाँ मीडिया ही यही एक तरह से क्लियर कर देते हैं, हाँ ये अपराधी है, भले वो निर्दोष हो उससे कोई मतलब नहीं है, जब तक वो उस केस में है तो उसे अभियुक्त बोलिए, ठीक है। जब एक तरह से यही बेटर शब्द भी है इसका कि अगर कोई किसी में उसका रिपोर्ट होती है, एफआईआर होती है, तो उसे अभियुक्त कहेंगे। जैसे ही उस पर अगर उसका मतलब दोष साबित हो जाता है कि उसने ये किया है, तो उसे अपराधी बोलने लगते हैं, ठीक है। प्रक्रिया के सभी चरणों, पूर्व परीक्षण, परीक्षण और अपील के दौरान अभियुक्त के पास किसी भी भाषा में सूचना प्राप्त करने का अधिकार होता है। इस प्रकार International Criminal Court प्रक्रियाएं अनुवादक और व्याख्याकार टीमों के माध्यम से कई भाषाओं में संचालित की जाती हैं। यानी कि उसे मतलब जो भी इसमें आ रहा है इसके अंडर में, उसे कम से कम उसकी भाषा में मालूम तो चल पाए, इसलिए कई भाषाओं में संचालित की जाती है। न्यायाधीश परीक्षण से पहले अभियुक्त की गिरफ्तारी का वारंट जारी करती है। यह सुनिश्चित करता है कि किसी मामले को परीक्षण हेतु भेजे जाने से पहले पर्याप्त सबूत मौजूद हों। जब किसी मामले को परीक्षण के लिए प्रतिबद्ध किया जाता है तो उसी समय से प्रतिवादी को एक अभियुक्त के तौर पर उल्लेखित किया जाता है। आरोपों की पुष्टि की जाती है। परीक्षण में न्यायाधीश द्वारा अभियोजक बचाव और पीड़ित पक्ष के वकील द्वारा प्रस्तुत सबूतों पर विचार किया जाता है। इसके बाद उसे क्षतिपूर्ति के रूप में सजा और फैसलों पर पुनर्विचार का अधिकार प्रदान किया जाता है। यदि कोई मामला अपराध के फैसले के बिना रोक दिया जाता है तो उस मामले में यदि अभियोजक नए साक्ष्यों को प्रस्तुत करता है तो उसे पुनः शुरू किया जा सकता है। इसकी सीमाओं की अगर बात करें समस्याओं की, तो International Criminal Court के पास स्वयं का पुलिस बल या प्रवर्तन निकाय नहीं है। इसके बाद अपना कोई पुलिस बल या प्रवर्तन एजेंसी नहीं है। इस प्रकार न्यायिक संस्थान के रूप में यह सहायता करने के लिए विशेष तौर पर गिरफ्तारी करने के लिए हैग स्थित International Criminal Court के हिरासत केंद्र में गिरफ्तार व्यक्तियों को स्थानांतरित करने के लिए संदिग्धों को संपत्तियों को फ्रीज करने और सजाओं के क्रियान्वयन हेतु दुनिया भर के देशों के सहयोग पर निर्भर रहता है, यानी कि अन्य देशों के सहयोग पर निर्भर रहता है।
International Criminal Court अभियोजक और न्यायाधीशों के अधिकारों में पर्याप्त जांच एवं शक्ति का अभाव भी आपको देखने को मिलेगा। International Criminal Court पश्चिमी साम्राज्यवाद का एक नीति उपकरण माना जाता है, क्योंकि इस पर कमजोर देशों द्वारा शक्तिशाली देशों के पक्ष में निर्णय देने का आरोप लगाए जाते हैं। ये तो आप हर संगठन में लगभग देखेंगे, ठीक है। आप देखेंगे कि अमेरिका देखिए शक्तिशाली है और वो जितना फंड देखा, आप समझिए कि एक तरह से जो जितना उसमें सहयोग देगा उसी की तरफ उसका एक तरह से निर्णय पक्ष में रहेगा उसी की, ठीक है। तो ये देखा जाता है हर संगठन में, इसमें भी देखा जा रहा है। आईसीसी यानी कि International Criminal Court द्वारा मृत्यु की सजा नहीं सुनाई जा सकती है, यानी कि मौत की सजा नहीं सुनाई जा सकती। यह अधिकतम 30 साल तक के कारावास की सजा दे सकता है, या जब मामलों की गंभीरता न्याय संगत हो तो ऐसी स्थिति में उम्र कैद की सजा भी दे सकता है, लेकिन मौत की सजा नहीं दे सकता है। International Criminal Court न्यायालय के पास कोई भी पूर्व प्रभावी क्षेत्राधिकार नहीं है, क्योंकि यह केवल 1 जुलाई 2002 के बाद हुए अपराधों से ही निपट सकता है, क्योंकि इसी तिथि को रोम संधि 60 राज्यों के अनुसमर्थन के बाद प्रभावी हुई है। जब संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद किसी मामले का उल्लेख करता है तो ऐसे ऐसे देश के नागरिक द्वारा जिसने इसकी पुष्टि की है, आईसीसी के पास केवल उक्त देशों के क्षेत्र में हुए अपराधों के लिए क्षेत्राधिकार है। विलंब से होने वाला प्रक्रियात्मक एवं मौलिक खामियां न्यायालय की प्रभावशीलता पर प्रश्न खड़ा करती हैं। यह मानव संसाधनों एवं धन की कमी से भी संकटग्रस्त है, यानी कि इसके पास मानव संसाधन की कमी भी है और धन की। फिर अगर भारत और International Criminal Court की बात करें तो भारत ने निम्नलिखित कारणों के चलते रोम संधि पर हस्ताक्षर नहीं किए, इसका पक्षकार नहीं बनाया। किस किस कारण? राज्य की संप्रभुता, राष्ट्रीय हित के कारण, साक्ष्य संग्रह में कठिनाई के कारण, निष्पक्ष अभियोजकों का अभाव के कारण, अपराधों की परिभाषा में अस्पष्टता के कारण। आपका देखिए प्रीलिम्स में क्वेश्चन बन सकता है कि भारत International Criminal Court का पक्षकार क्यों नहीं है, क्या कारण है। नीचे आपको ये ऑप्शन दे देगा और इनमें पूछ लेगा कि राज्य की संप्रभुता के कारण, राज्य के हित के कारण, राष्ट्रीय संग्रह में कठिनाई के कारण, साक्ष्य के संग्रह में, निष्पक्ष अभियोजकों का अभाव के कारण, अपराध की परिभाषा में अस्पष्टता के कारण। फिर नीचे चार ऑप्शन दे देगा, 1 2 3 सही है, 2 3 4 5 सही है, तो आपको बताना होगा, ठीक है। आगे की राय की बात करें तो देश को सक्रिय रूप से आईसीसी यानी कि International Criminal Court के साथ सहयोग को प्रोत्साहित करना चाहिए। अंतर्राष्ट्रीय न्याय और आईसीसी के जनादेश की पूर्ति के लिए काम करने वाले मानवाधिकार समूहों का समर्थन करना चाहिए। आईसीसी को अपनी विश्वसनीयता बढ़ाने के लिए संयुक्त राष्ट्र के स्थायी सदस्यों को शामिल करके तथा जांच और अभियोजन को मजबूत करके अपने क्षेत्राधिकार को व्यापक बनाने की आवश्यकता है। आईसीसी की भूमिका बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि वर्तमान में अंतर्राष्ट्रीय न्याय सामाजिक संघर्षों के केंद्र में है और यह दीर्घकालिक शांति, स्थिरता और न्याय संगत विकास में योगदान कर सकता है।
icc सक्रिय रूप से दुनिया भर में सेमिनारों, सम्मेलनों के माध्यम से सभी क्षेत्रों में सहयोग का निर्माण करने के पक्ष में कार्य करना चाहिए। तो ये है आपका International Criminal Court. ठीक है, तो इसमें आपके लोग याद रखिए हमेशा कि अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय आपका अलग है, अंतर्राष्ट्रीय आपराधिक न्यायालय अलग है, दोनों अलग अलग है। ठीक है।